यूट्यूब के सभी दर्शकों का इस चैनल में एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं एक महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा करने जा रहा हूँ, जो जीवन के लिए महत्वपूर्ण माना जाता है। रामायण में भगवान श्री राम और महाराज रावण के बीच युद्ध शुरू होता है, घमासान युद्ध होता है। भगवान श्री राम बार बार रावण पर प्रहार करते हैं, लेकिन रावण को कुछ नहीं होता है। सिर पर बाण चलाते हैं, सिर कटता है और दस सिर और उत्पन्न हो जाता है। महाराज को किस तरह से मारा जाए, इस बात को लेकर भगवान श्री राम को चिंता हुई। तब महाराज विभीषण ने भगवान श्री राम से कहा कि भगवान रावण के नाभि में तीर चलाया जाए, क्योंकि अमृत नाभि में है और जब तक नाभि में प्रहार नहीं किया जाएगा, रावण की मृत्यु नहीं हो सकती है। ज्यों ही भगवान श्री राम नाभि में तीर चलाते हैं, रावण मूर्छित होकर गिर जाता है। तब भगवान श्री राम लक्ष्मण से कहते हैं कि महापंडित, महाज्ञानी का अंत होने वाला है, जाओ और रावण से कुछ सीख लो। लक्ष्मण रावण के सिराहने में पहुंचकर रावण से कुछ सीखने की विनती करते हैं, लेकिन रावण कुछ नहीं बोलता है। तब गुस्साए हुए लक्ष्मण भगवान श्री राम के पास पहुंचते हैं और कहते हैं कि अभी भी रावण का अहंकार समाप्त नहीं हुआ। तब भगवान श्री राम कहते हैं कि गुरु के सिराहने में नहीं बल्कि चरणों के पास जाकर ही शिक्षा प्राप्त की जा सकती है, यही पहला ज्ञान है। और तब लक्ष्मण जी चरणों के पास पहुंचकर रावण से कुछ सीखने के लिए कहते हैं। रावण कहते हैं कि व्यक्ति दुष्कर्म की ओर प्रेरित होता है, सत्कर्म की ओर प्रेरित नहीं होता है, जिसके कारण उसे समस्याओं का सामना करना पड़ता है।
मेरे मन में भी यह बात आई थी कि स्वसम्मान मैं सीता को लौटा दूँ, लेकिन मेरा मन इस बात को नहीं माना और आज मैं इस स्थिति में हूँ। इसलिए सबसे पहले इस बात को ध्यान में रखना चाहिए कि कोई शुभ कार्य अगर करना है तो देर नहीं करनी चाहिए। अगर मैं सीता को स्वसम्मान लौटा देता तो इस स्थिति में नहीं आता। दूसरा महत्वपूर्ण बात यह है कि किसी शत्रु को कभी भी कमज़ोर नहीं समझना चाहिए। मैंने भगवान श्री राम को हमेशा कमज़ोर समझा और एक वनवासी की तरह समझा और आज मैं इस स्थिति में हूँ। इसलिए कहा जा सकता है कि किसी शत्रु को कभी भी कमज़ोर नहीं समझना चाहिए। इस बात को हमेशा अपने जीवन में उतारने की आवश्यकता है। तीसरा महत्वपूर्ण बात यह है कि राज को राज ही रहने दिया जाए। जैसा कि मैंने अगर अपने भाई को इस राज को नहीं बताता, यह नहीं बताता कि मेरे नाभि में अमृत है तो मेरी मृत्यु नहीं होती। इसलिए इन तीन बातों को हमेशा याद रखना चाहिए और तभी जीवन सार्थक हो सकता है कि मन को सदा सत्कर्म की ओर ले जाना चाहिए और शुभ कार्य को जल्द ही कर लेना चाहिए और राज को राज ही रहने देना चाहिए, जिससे जीवन सार्थक हो सकता है। इस बात को समझने की आवश्यकता है। इसलिए हम सभी को ऐसा कार्य करना चाहिए जिससे जीवन सुखमय व्यतीत हो। धन्यवाद।